Himachal Abhi Abhi के रेडियो बुलेटिन के साथ मैं भावना ठाकुर। पेश है अब तक के प्रमुख समाचार। सबसे पहले हेडलाइन। स्वास्थ्य सेवाएं सुदृढ़ करने के लिए आधुनिक प्रौद्योगिकी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग होगा सुनिश्चित। कालका शिमला फोर लेन कार्य पूरा करने में हो रही देरी पर हाईकोर्ट ने लिया कड़ा संज्ञान। राजस्व मामलों के निपटारे को अगली लोक अदालत जनवरी के अंत में, मंडे मीटिंग में बोले सीएम सुक्खू। अब सड़कों पर नहीं टिकेगी बर्फ, सुचारू रहेगा यातायात। लोक निर्माण विभाग ने तैयार किया ये प्लान। लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी की हमीरपुर में बनी रणनीति, ज्यादा लीड पर फोकस। हिमाचल बिजली बोर्ड कर्मचारियों ने किया 11 को शिमला कूच का आह्वान। अब समाचार विस्तार से। सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि प्रदेश में स्वास्थ्य सेवाओं को सुदृढ़ करने के लिए आधुनिक प्रौद्योगिकी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग सुनिश्चित किया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग की उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता करते हुए सीएम ने कहा कि प्रदेश सरकार विभिन्न क्षेत्रों में कृत्रिम मेधा का उपयोग सुनिश्चित करने के लिए वृहद स्तर पर कार्य कर रही है। इसके लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मंत्रालय का सृजन करने पर भी विचार किया जा रहा है। देश भर में इस तरह की महत्वाकांक्षी पहल पहली बार होगी। कालका शिमला फोर लेन का निर्माण कार्य पूरा करने में हो रही देरी पर प्रदेश हाईकोर्ट ने कड़ा संज्ञान लिया है। कोर्ट ने NHAI के प्रोजेक्ट डायरेक्टर को परवाणु से ढली तक निर्माण कार्य पूरा करने की टाइमलाइन शपथ पत्र के माध्यम से बताने के आदेश दिए। कोर्ट ने इस दौरान हटाए गए अवैध कब्जों और अतिक्रमणों की जानकारी भी मांगी है। न्यायाधीश विवेक सिंह ठाकुर और न्यायाधीश संदीप शर्मा की खंडपीठ ने NHAI के प्रोजेक्ट डायरेक्टर को निर्माण संबंधी ताजा स्टेटस रिपोर्ट भी पेश करने के लिए आदेश दिए हैं। सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने प्रशासनिक सचिवों के साथ आज यहां मंडे मीटिंग की अध्यक्षता करते हुए कहा कि प्रदेश सरकार द्वारा आयोजित पहली राजस्व लोक अदालत से अब तक 65,000 से अधिक इंतकाल के मामलों का निपटारा किया गया है। इसमें से 11,420 इंतकाल के मामले और 1,217 तकसीम के मामले इस वर्ष 4 और 5 जनवरी को आयोजित तीसरी राजस्व लोक अदालत में निपटाए गए। उन्होंने कहा कि अगली राजस्व लोक अदालतें 30 और 31 जनवरी को आयोजित की जाएंगी। शेष समाचार ब्रेक के बाद।
आपके स्वास्थ्य का प्रहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल, कांगड़ा, हिमाचल।
हिमाचल में बर्फबारी वाले इलाकों में सड़कों पर यातायात बाधित नहीं होगा। सड़कों पर बर्फ ना जमे, इसके लिए लोक निर्माण विभाग कैल्शियम क्लोराइड ब्राइन सॉल्यूशन की मदद लेगा। शिमला में इसका पहला प्रयोग होगा। लाखों रुपए की इस मशीन को शिमला में स्थापित किया गया है।
इसके सफल प्रयोग के बाद इसे अन्य बर्फीले क्षेत्रों में भी स्थापित किया जाएगा। हिमाचल में आमतौर पर दिसंबर से बर्फ पड़नी शुरू हो जाती है। यह बर्फ फरवरी महीने तक रहती है। हालांकि दिसंबर 2023 में बर्फबारी नहीं हुई है, लेकिन जनवरी में बर्फबारी की संभावना है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि लोकसभा चुनावों में पहले से ज्यादा बढ़त बनाने के लिए कार्यकर्ता तैयार है और इसी के मद्देनजर बैठकों का आयोजन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि देश में लोकसभा चुनाव में इस मर्तबा देश भर में 400 सीटों का आंकड़ा पार करने के लिए निरंतर बैठकों का दौर किया जा रहा है। इसी तर्ज पर हिमाचल की चारों लोकसभा सीटों के लिए भी बैठकों के माध्यम से ठोस रणनीति तैयार की जा रही है। इसके लिए एक बैठक आज हमीरपुर संसदीय क्षेत्र की हुई है, जिसमें पिछले चुनाव के मुकाबले इस बार ज्यादा लीड कैसे लेनी है पर विस्तार से चर्चा हुई। पुरानी पेंशन और हिमाचल राज्य बिजली बोर्ड में एक स्थायी एमडी की नियुक्ति करने की मांग को लेकर बीते 5 दिन से आंदोलन कर रहे कर्मचारियों ने सोमवार को शिमला कूच का आह्वान किया है। 11 जनवरी को राज्य भर के हजारों बिजली बोर्ड कर्मी और इंजीनियर शिमला पहुंचेंगे। सोमवार को Himachal Pradesh राज्य बिजली बोर्ड एम्प्लॉयज एंड इंजीनियर के ज्वाइंट फ्रंट का धरना प्रदर्शन छठे दिन भी जारी रहा। भोजनावकाश के बाद कर्मचारियों ने गेट मीटिंग की और धरना प्रदर्शन किया। इसी के साथ समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।